तो इसने चैलेंज किया है मेरे को पंजाल अड़ावल मेरे साथ तो नमस्ते दोस्तों स्वागत्यापका मेरे एको नवे व्लोग में और आज आज सुबे समें पोपट हो गया दूद ले लार खा था मैंने दूद वाला भाया आया ही नी कलका बच रखावल दूद इसलिए नियारावल में आज पहले कर देता पौन है और सुद्य उद्य के बात करूं तो चैपच्पन पर सुद्य उद्य हो जाता है आज कल ज़र को तो अभी चलते हैं घर तो यह अब घर आ चुका हूं और दूद वाले भाया का भी यार अलगी सीने कुछ आज बच देरी में ज़ला दूद बचा है इसलिए नियारावल में तो अभी सबसे पड़ी फ्रेस पूराइस होते हैं हैं तो अभी पूरे तरह के से फ्रेस हो गया हूं बिलकुल मुहाद भी दूल द्धु डिया सारा कर दिया और कल से हमारे बोड़ एक्जाम भी सुरू हो गये हैं तो कल साम को बहुत पढ़ाई की साम तक रात की बहुत तो आज भी दिन बर पढ़ाई करेंगे ओनली थोड़ा बहुत करा मुगा घर का तो उसे करेंगे और अभी फिलाल सफाई करते हैं इदर की तो कल से आप हमारे बोर्ड एक्जाम है अलगी टर्म में बिल्कुल मतलब साम के टाइम में है डेट बज़े से हमारे सुरू और मैं कोशिस करूँगा कि परिक्षाओं के बीच बीच में भी मैं वीडियो बनाता रहूं तो अभी फिलाल सभी कमरों में मारते हैं जाडू तो पूरे ब्रांदे में और रूम में सब ज्यादा कचरा हमारे रूम से निकला है दूल मतलम तो अभी और काम होगा तो देखेंगे वरना दिन में सीधे पड़ाई का दिखाएंगे थोड़ा थोड़ा सूट करने कोशिस करूँगा मैं इन 19 तारिक पर हमारा लास्ट पेपर ह आँ 19 को आए तो कुछिस करेंगे बीच बीच में वीडियो बनाने की छोड़ना नहीं है पूरे तरिके से तो अब भी टाइम साड़े आठ होने वाला है और सबसे पहले नास्ता करते हैं उसके बाद आराम से करेंगे पड़ाई स्टार्ट तो नास्ता करते हैं सबसे पहले चलते हैं किसंद में तो형וכ तो अबी नाश्दानुश्था हो गया है और देखते हैं आगे का सीन आज का क्या रहता है तो अभी फिलाल तोड़ा देर आरम करते हैं खाना कान। जाणा के बाद बहु पंशने दे तोग्यार साड़े बसने वाले हैं हम भी बैठे हुए हैं यहां पे मम्मी जी हां फिर कर दें कर दोगा है तो अब बाद इक досब्ले का सामान तो यह भी सही होने लगा है शुक्रे दवाई मिल गई कहां रखी इदर को रखेंगी वह यह डिस्टब मत कर दियो मेरे को टैबलेट एंड दो पेपर ला दिया हमने पुराने वाले उनी से पढ़ेंगे इनको और देखते हैं साड़े नौ और आए भी टाइम देखते हैं कब तक श्टमाया गया कुछ काम था तो आजाएगा वह एक दो गंटे में तो मैं पढ़ रहा हुए कुछ नहीं आरा समझ में तो इसलोग यात कर रहा हूं हिंदी में इसलोग भी बहुत इंपोर्टेंट है महीं जी पहुचा मारे इदर को मार दिया सुक्द गया हो तो पढ़ रहा हूं है विलकुल चिल माइंड से ना टेंसर लेनी ना कुछ लेनी है क्योंकि टेंसर लेंगे तक कुछ नहीं हो सकेगा कि पेपर है यारे कुछ नहीं फेपर बस क्रेस हो के पड़ो जो मन में आ रहे वो पड़ो जब मन करें तब पड़ो तो अभी टाइम साड़े ग्यारा हो गया है तो बस अभी के लिए फिलाल इतने रखते हैं दो गंटे जारे नहीं थोड़ा दीर में पढ़ देंगे थोड़ा हुआ साम को तो खेर पड़ नहीं है तो फिलाल रेस्ट करते है तो अभी टाइम पूर एक हो गया है और ये बहार हुखा कर रहे है कुमप सीक रहे है यह लोग यहां पर इस का नाम है भी इसका नाम बुलाते हैं इसको घर में इसका नाम पठती गया है इसका रियल नाम सलोनी इसको घर में बुलाते हैं और इसका नाम आरोसी है इसे गिंजी बुलाते हैं गर में इसे गिलू बुलाते हैं गर में इनका इंटर्ड्यूस करा दिया में ने तो भी मैं खेतों में आ र बदल देते हैं उनली बस साइट चेंज कर दी अब अपने आप जाता रहेगा पानी आगे को अब यह बच्चे फॉन पे लग गए यह यह नीचे के हैं इधर रहें इधर साइट यहां से पेड़ा है इसलिए दिखने रहा एक ही गरे पूरा यहीं के यह सब के सब यह दादाजी बल बात निखाएंगे इसलिए दादाजी के लिए भी रोटी बनाएगे ममी और मेरे लिए रख दिया है इसमें राइता है और राइता और चावल तो दादाजी निखाएगा बल चावल इसलिए दादाजी के लिए भी रोटी बनाएगे ममी तो मैं खाता हूं मैं तो वे मेरा खाणा हो गया है और दादत जी की रिकॉराइर्मेंट पे हमने रोटी बना दियर सब지 है और राहिता है तो लह जाते हैं बहुत जी सत्रों के लिए तो यह हमारेस्द जी के क्यों राहित तू तो बीद जी दिया खाणा रोटी और सब्जी ये लगे हुए हैं वाई नेट खता मत कर दियो ममी का अधिया ने पूरा नेट खता में उन्ड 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 न करनो तो इसने चैलेंज किया है मिर को पंजा लडावर मेरे साथ तो लडा तीज किसा चल लगा जो आए ये भाई सा बहुत जान है बहुत जान है लगा दो आट से आज हमको मैं एक दो तीज के दो आट से हरा दिया इसने तो भी ये लडा रहे हैं ये दो लडाओ अरे वाँ अवे एक हाथ से करो एक हाथ से इतना दो हाथ ही बोड़ी बीडर घेलू घेल्व साब अभी डुगू और ये लुगू डुगू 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 जीन तो आप दो लोग वी चल दी आपने घर की तरप तो अबंदर अराम करते हैं थोड़ा देर में थोड़ा पढ़ाई भी करेंगे तो धिर और दुगु बी चल दिया पर crown我們 अपना खाना-ई-इस्हां-इस्टा-और है दुप सेंवें तो आपी नोगोर में परोड़ाए अब टाइम सामके दस बज गए हैं नो पस पन हो गया है टाइम मजब दस बजने वाले हैं तो अभी मस्त पड़ आई हो रही है और थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है कल पीपर है और देखते हैं कल का सीन क्या होता है आज के लिए इतना ही पसंद आएगो तो लाइक करना सेय में आपते के लिए बाइ